Hi everyone, welcome in this chemistry class. हम लोग पढ़ रहे थे class 9th की chemistry का first chapter matter in our surroundings. Okay, तो टोटल हमारे फोर लेक्चर्स हो चुके हैं। आज है लेक्चर नंबर फाइव। फोर्थ लेक्चर में हमने inter conversion of statesofmatter पढ़े थे। आई होप आप लोग अच्छे से अपनी स्टडी कर रहे होंगे, पढ़ रहे होंगे और आप लोग को समझ में आ रहा होगा। ठीक है, तो आज हम क्या पढ़ेंगे, fusion and melting. Fourth lecture में हमने पढ़ा था inter conversion of statesofmatter, जिसमें हमने matter के इंटर कन्वर्जन को आपको समझाया था। ठीक है, तो उसमें से हमारे कई सारे प्रोसेस थे, सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस, लिक्विड से सॉलिड। तो उन सब प्रोसेस को हम वन बाय वन करके स्टडी करेंगे। पहले आप लेक्चर नंबर फोर देख लीजिएगा, फिर लेक्चर नंबर फिफ्थ। तो जिसमें से फर्स्ट हमने लिया है fusion और melting. ठीक है, सबसे पहले हम पढ़ेंगे fusion और melting के बारे में। ये हमारा क्या होता है, fusion और melting समझते हैं। कोई हमारे पास सॉलिड है, सपोज बर्फ का एक टुकड़ा है, आइस है, ठीक है, तो वो हमारा गल जाता है। ठीक है, गल के वो क्या बन जाता है, पानी बन जाता है, वाटर में चेंज हो जाता है। तो इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं fusion और melting. मेल्ट का मतलब क्या होता है, गलना। यहाँ पे हमने क्या लिखा है, the process by which a substance changes from a solid state to a liquid state is called fusion. वो प्रोसेस जिसमें हमारे एक सब्सटेंस solid state से लिक्विड स्टेट में चेंज हो जाता है, उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं fusion. Okay, fusion is also called melting. Fusion को हम melting भी बोलते हैं। ये कैसे होता है, टेम्परेचर में चेंज होकर के। हमने बोला था कि जो matter है अपने फिजिकल स्टेट को कैसे चेंज करता है, या तो उसके प्रेशर में चेंज होगा या फिर उसके टेम्परेचर में चेंज होगा। ओके, तो यहाँ भी हमारा क्या होता है, टेम्परेचर इसका चेंज हो जाता है। सॉलिड हमारा क्या होता है, आइस, बर्फ होता है, इसको हम फ्रिज में रखे रहते हैं। ठीक है, फ्रिज में रहता है। तो जब फ्रिज में रहता है तो इसका टेम्परेचर बहुत ही कम होता है। एंड जब हम बाहर लाते हैं तो इन्वायरमेंट का टेम्परेचर हमारा क्या होता है, एटमॉस्फेयर का ट्वेंटी फाइव डिग्री सेल्सियस होता है। तो टेम्परेचर हमारा इंक्रीज कर जाता है और जो हमारा आइस होता है वो मेल्ट होकर के पानी बन जाता है, गल जाता है। ये जो हमारा बर्फ़ का टुकड़ा रहता है वो फिर क्या बन जाता है, पानी बन जाता है। क्यों? क्योंकि इसका टेम्परेचर चेंज हो जाता है। इसमें हमारा होता क्या है, सबसे पहले ये समझते हैं। ऊपर ऊपर से हमें दिखाई दे रहा है कि ये गल गया, यहाँ पे सॉलिड था, यहाँ पे लिक्विड बन गया। तो इसमें होता क्या है, इसके अंदर कौन सा प्रोसेस होता है उसको हम समझते हैं। सो, यहाँ पे हमने क्या दिखा है, particles का अरेंजमेंट। ठीक है, ये सॉलिड्स हैं, ये लिक्विड्स हैं एंड ये गैसेस हैं। ठीक है, तो हम इसमें कौन सा इंटर कन्वर्जन पढ़ रहे हैं, सॉलिड टू लिक्विड। ठीक है, सॉलिड से जा रहे हैं हम लिक्विड में, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं fusion या फिर melting. तो उसमें होता क्या है, जो हमारा सॉलिड होता है उसके अंदर जो particles होते हैं वो बहुत ही टाइटली, बहुत ही क्लोजली पैक होते हैं, बहुत ही नज़दीक नज़दीक होते हैं एक दूसरे से। इनके बीच में जो स्पेस होता है वो बहुत ही कम होता है एंड जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो बहुत ही हाई होता है। ठीक, उसके बाद जब हम क्या करते हैं, सॉलिड को टेम्परेचर देते हैं तो वो क्या करता है, इनके बीच particles के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको वीक कर देता है। ठीक है, जो particles एकदम क्लोज क्लोज इस तरीके से हमारे अरेंज थे वो क्या हो जाते हैं, दूर दूर होने लगते हैं और वो इस टाइप के अरेंजमेंट में आ जाते हैं जिसको हम बोलते हैं लिक्विड। ठीक है, तो ये इसमें होता क्या है, जब हम टेम्परेचर को चेंज करते हैं तो इसके पार्टिकल का अरेंजमेंट चेंज हो जाता है, जो इनके बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो वीक होने लगता है, पार्टिकल एक दूसरे से दूर दूर हो जाते हैं, मूव करने लगते हैं। सॉलिड के अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं मूव नहीं कर सकते, इनके बीच में स्पेस बहुत कम होता है, ये केवल वाइब्रेट कर सकते हैं। बट जब हम टेम्परेचर देते हैं तो इसके बीच का स्पेस बढ़ जाता है, पार्टिकल मूव करने लगते हैं एंड ये हमारा चेंज हो जाता है लिक्विड स्टेट में, ठीक है। पार्टिकल के अरेंजमेंट के बेस पे हम इसको डिवाइड किए थे solid and liquid and gases में। तो क्या होगा, सॉलिड में जो पार्टिकल बहुत नज़दीक नज़दीक थे, लिक्विड में क्या होगा, पार्टिकल दूर दूर हो जाएंगे। तो जब हम टेम्परेचर देंगे सॉलिड को तो उसके अंदर जो पार्टिकल्स होंगे वो दूर दूर हो जाएंगे और वो हमारा चेंज हो जाएगा लिक्विड्स में। सो, जो चीज़ें हमने यहाँ पे समझा है वही यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है, जो अभी हम पार्टिकल का अरेंजमेंट समझे हैं, ठीक है। तो देखिए क्या लिखा है, when we heat a solid its particle become more energetic, the kinetic energy of particle increases, ठीक है। क्या होता है जब हम किसी सॉलिड को हीट करते हैं, ठीक है, उसका टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं तो उसके अंदर जो पार्टिकल्स होते हैं, अभी हमने पार्टिकल को अरेंजमेंट को समझाया आपको, सॉलिड के अंदर पार्टिकल बहुत ही क्लोज होते हैं एक दूसरे से और लिक्विड में क्या होते हैं, दूर होते हैं। तो जब हम उसको एनर्जी प्रोवाइड कराते हैं तो क्या होता है, टेम्परेचर देते हैं तो उसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है। टेम्परेचर देने से उसके बीच का जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो वीक हो जाता है, जिसकी वजह से पार्टिकल के बीच का स्पेस बढ़ जाता है और वो मूव करने लगते हैं। जितना तेज़ी से वो मूव करेंगे उसकी काइनेटिक एनर्जी उतनी ही ज़्यादा होगी। The energy supplied by heat overcomes the intermolecular forces of attraction between the particles. As a result, the particles leave their main position and start moving. As a result, solid melts and a liquid is formed. क्या होता है जब हम उसको हीट प्रोवाइड कराते हैं तो जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो क्या होता है, वीक हो जाता है। जितना ज़्यादा उसको एनर्जी देंगे उतना ही ज़्यादा intermolecular force of attraction weak हो जाता है। जो हम उसको टेम्परेचर देते हैं वो क्या करता है, उनके बीच का जो इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसको डिक्रीज कर देता है, कम कर देता है, तोड़ देता है उसके बीच का जो बॉन्ड होता है, ठीक है। तो क्या होता है, हमारे पार्टिकल्स दूर दूर हो जाते हैं, मूव करने लगते हैं, तो हमारा लिक्विड में चेंज हो जाता है। सॉलिड के अंदर जो पार्टिकल्स थे बहुत ही क्लोजली थे, ठीक है, और जैसे जैसे हम इसको हीट देते हैं, टेम्परेचर इंक्रीज करते हैं, तो ये जो पार्टिकल जो हमारे क्लोज क्लोज हैं, ठीक है, ये पार्टिकल्स जो एकदम क्लोज क्लोज हैं, एकदम नज़दीक नज़दीक हैं, वो क्या हो जाते हैं, दूर दूर हो जाते हैं हीट प्रोवाइड करने से, एनर्जी प्रोवाइड करने से। तो पार्टिकल के अरेंजमेंट के बेस पे हम उसको क्या किए थे, कैटेगराइज किए थे solid liquid गैस। तो इसका अरेंजमेंट इस तरीके से इसमें चेंज हो जाता है। तो ये किसका अरेंजमेंट होता है, लिक्विड से। तो हम बोलते हैं सॉलिड किस में चेंज हो गया है, लिक्विड में, और इसी प्रोसेस को हम बोलते हैं fusion या फिर मेल्टिंग। ओके, ये कैसे होता है, टेम्परेचर के चेंज होने से चेंज होता है पार्टिकल का अरेंजमेंट।
Now understand melting point. Melting point क्या होता है? The temperature, sorry, now understand melting point. Melting point क्या होता है? melting पॉइंट हमारा वो टेम्परेचर होता है जिस पे जो कोई हमारा सॉलिड होता है वो मेल्ट करना, गलना स्टार्ट कर दे, उसी टेम्परेचर को हम बोलते हैं उसका melting पॉइंट। यहाँ पे हमने क्या लिखा है? The temperature at which solid melts into a liquid at atmospheric pressure is called the melting point of that liquid. इसका मतलब क्या है? वो टेम्परेचर जिस पे हमारा कोई सॉलिड है, ठीक है, वो क्या होता है, मेल्ट करना स्टार्ट कर देता है लिक्विड में। जो आइस हमारा होता है, सपोज हम बर्फ़ का एग्जाम्पल लिए हैं, तो पहले सॉलिड होता है, जिस टेम्परेचर पे वो मेल्ट करना स्टार्ट कर देता है उसी को हम बोलते हैं उसका melting पॉइंट। तो आइस का melting पॉइंट क्या होता है? Zero degree Celsius. Zero degree Celsius पे हमारा जो आइस होता है वो मेल्ट करना स्टार्ट कर देता है, तो वो हो जाएगा उसका melting पॉइंट। तो हमने यहाँ पे क्या लिखा है? The temperature at which solid melts into a liquid at atmospheric pressure is called melting point of that liquid. Pressure में हम कोई चेंज नहीं किए, केवल टेम्परेचर चेंज हुआ है। प्रेशर जो हमारा एटमॉस्फेयर का था वो उतना ही है, केवल यहाँ पे टेम्परेचर का चेंज हुआ है। प्रेशर हमारा कांस्टेंट है, जो एटमॉस्फेयर का था वही यहाँ पे प्रेशर है, बस टेम्परेचर में चेंज हुआ है। Okay, the melting point of ice is zero degree Celsius. अगर हम डिग्री सेल्सियस में बात करें तो आइस का melting पॉइंट होता है ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। अगर केल्विन स्केल में बात करें टू सेवेंटी थ्री केल्विन होता है। एंड अगर हम फॉरेनहाइट स्केल में बात करें तो थर्टी टू फॉरेनहाइट स्केल होता है। तीनों हमारा क्या है, टेम्परेचर का यूनिट है। ओके, अब हम समझते हैं Latent heat क्या होता है fusion का। सो, अब हम पढ़ेंगे Latent heat. Latent heat हमारा टू टाइप्स का होता है, एक होता है latent heat of fusion, second होता है हमारा Latent heat of vaporisation. तो यहाँ पे हम fusion का प्रोसेस पढ़ रहे हैं, सॉलिड से चेंज करना है लिक्विड में, तो इसको हम बोलेंगे latent heat of fusion. Okay, तो यहाँ पे लेटेंट का मतलब क्या होता है? लेटेंट का मतलब होता है हिडन। हिडन मतलब छुपा हुआ, ऐसा हीट जो छुपा हुआ है हमें पता नहीं चल रहा है, उसको बोलते हैं Latent heat. इसको हम समझते हैं एक एग्जाम्पल से, यहाँ पे एक डायग्राम से। ओके, तो सपोज़ हमने यहाँ पे लिया है एक कंटेनर। कंटेनर का मतलब क्या होता है? बर्तन। ओके, एंड इसमें हमने रखा है एक के जी आइस, ये हमारा एक के जी आइस है इसके अंदर, ठीक है। एंड दूसरे स्टेप में हमारा क्या हुआ है, ये जो आइस है कंटेनर में वो क्या हो गया है, मेल्ट हो गया है, पानी में चेंज हो गया, लिक्विड बन गया है। अब ये नहीं कहेंगे ये कंटेनर बड़ा है ये छोटा है, वो हमने बनाया, ठीक है, छोटा बड़ा हो सकता है। ओके, तो ये क्या हो गया, मेल्ट होकर लिक्विड में चेंज हो गया है। तो हम करते क्या हैं, इसको हम जो यहाँ पे हमने आइस लिया, ठीक है, हमने फ्रिज से निकाला, इसको लिया, अब हम इसको बर्तन में रखेंगे एंड इसको गैस पे रख देंगे। यहाँ से हम क्या देंगे, टेम्परेचर।
टेम्परेचर किसके फॉर्म में? हीट के फॉर्म में हम यहाँ पे टेम्परेचर देंगे। तो सपोज जब हमने इसको फ्रिज से निकाल करके हम लाए हैं आइस को, तो उसका टेम्परेचर था माइनस फोर डिग्री सेल्सियस। तो हम इसके टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते जाएंगे, फिर हमारा चला जाएगा माइनस थ्री डिग्री सेल्सियस पे। अभी भी ये आइस हमारा मेल्ट नहीं हो रहा है, गल नहीं रहा है। और टेम्परेचर इंक्रीज़ करेंगे माइनस टू डिग्री सेल्सियस, अभी भी नहीं मेल्ट हो रहा है। और इंक्रीज़ करेंगे माइनस वन डिग्री सेल्सियस, अभी भी नहीं मेल्ट हो रहा है। फिर हम जब पहुंचेंगे ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे तो हमारा ये मेल्ट करना स्टार्ट कर देगा। आइस का मेल्टिंग पॉइंट अभी हमने आपको बताया है कितना होता है, zero degree Celsius. Melting point हमारा वो टेम्परेचर होता है जिस पे सॉलिड मेल्ट करना स्टार्ट कर दे, उसको हम बोलते हैं उसका मेल्टिंग पॉइंट। तो आइस का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस। तो जब ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे पहुंचेगा तभी मेल्ट करेगा, ठीक है। तो ये अब ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे आ गया है, तो ये क्या कर रहा है, मेल्ट कर रहा है, ठीक है। तो ये हमारा है थर्मोमीटर। थर्मोमीटर क्या करता है, टेम्परेचर को मेज़र करता है। इसमें भी हमने एक थर्मोमीटर लगा दिया है, ठीक है, आप समझ लीजिए। तो ये टेम्परेचर को मेजर करता है, ठीक है, इससे हम टेम्परेचर को मेज़र कर रहे हैं। तो अभी भी हम इसको क्या कर रहे हैं, टेम्परेचर को इंक्रीज़ करने जा रहे हैं, हीट इसको देते जा रहे हैं। बट अब हमारा क्या हो रहा है, टेम्परेचर ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे ही रुक गया है, बढ़ नहीं रहा है, लेकिन हम कंटिन्यूसली इसको हीट देते जा रहे हैं। लेकिन थर्मोमीटर में हमारा टेम्परेचर इंक्रीज ही नहीं हो रहा है, दिखाई नहीं रहा है। ऐसे करते करते कुछ टाइम के बाद जब ये हमारा जो सॉलिड आइस है वो मेल्ट हो जाएगा, गल जाएगा पूरी तरीके से, ठीक है। इसको जो particles हैं जो बहुत ही क्लोज क्लोज थे, लिक्विड के जैसे ये दूर दूर हो जाएंगे, तब तक इसका टेम्परेचर हमारा क्या हो जाएगा, कांस्टेंट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस होगा। जब हमारा आइस मेल्ट हो जाएगा तब फिर से इसका टेम्परेचर इंक्रीज़ करना स्टार्ट कर देगा। फिर से ये हमारा क्या हो जाएगा, वन डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा, फिर टू डिग्री सेल्सियस में आ जाएगा, फिर थ्री डिग्री सेल्सियस ये हीट होने लगेगा, हॉट होने लगेगा जो वाटर है, ओके। तो ये हमारा क्या था, कुछ टाइम के लिए जो हम टेम्परेचर इसको प्रोवाइड कर रहे थे हीट के फॉर्म में, टेम्परेचर तो हम तो देते जा रहे थे, हम तो गैस जलाए थे भाई, हमारा टेम्परेचर दे रहे थे, लेकिन थर्मोमीटर में हमारा टेम्परेचर दिखाई नहीं रहा है, वो तो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे चला गया। तो उसी हीट को जो हम उसी टेम्परेचर को जो हम हीट के फॉर्म में दे रहे हैं, लेकिन वो हमें दिखाई नहीं देता है कुछ टाइम के लिए, वो कांस्टेंट हो जाता है, उसी को हम बोलते हैं Latent heat, छुपा हुआ हीट। अब ये गया कहाँ, जब थर्मोमीटर में दिखाया ही नहीं। तो इसमें होता क्या हमारा बेसिकली ये हीट कहाँ पे यूज होता है, जो टेम्परेचर हम इसको देते हैं थर्मोमीटर में हमें नहीं दिखाता, ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे ही रहता है कुछ टाइम के लिए। तो जो ये हीट होता है, अब देखिए यहाँ पे सॉलिड के अंदर के हमारे पार्टिकल, particles क्या होते हैं, बहुत ही क्लोज होते हैं, ठीक है। इस तरीके से सॉलिड के अंदर जो पार्टिकल हमारे अरेंज होते हैं, ठीक है, एकदम क्लोजली टाइटली पैक्ड होते हैं। इसमें छोटा-छोटा हमने ये particles इसके दिखाए हैं। तो जो हम इसको हीट देते जा रहे हैं, ये क्या करता है, इस particles के बीच जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है, जिसकी वजह से particles पास पास हैं, उसको ये वीक कर देता है, इसको तोड़ने में यूज़ हो जाता है, particles को दूर दूर करने में ये जो टेम्परेचर हम हीट के फॉर्म में दे रहे हैं उसमें यूज़ हो जाता है। तो ये हमारे कैसे हो जाएंगे, particles एक दूसरे से दूर दूर हो जाएंगे, मूव करने लगेंगे, इसके बीच का स्पेस बढ़ जाएगा। तो जब ये पूरा मेल्ट हो जाता है उसके बाद से फिर टेम्परेचर इंक्रीज़ करना स्टार्ट कर देता है। तो ये टेम्परेचर कहाँ पे यूज़ हुआ, इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को वीक करने के लिए, जो हमारे सॉलिड के अंदर थे, ये हमारे पार्टिकल्स अब मूव करने लगेंगे, तो अब हमारा टेम्परेचर इंक्रीज करना स्टार्ट कर देगा। तो ये इस पार्टिकल के अरेंजमेंट को चेंज करने में यूज़ हुआ है। इसी हीट को हम बोलते हैं Latent heat, जो हमें दिखाई नहीं देता है, टेम्परेचर जो हमें इंक्रीज नहीं होता है। ओके, टेम्परेचर हमारा क्या हो गया, वहीं पे था ज़ीरो के ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे ही। तो अब हम इसका डेफिनेशन देखते हैं, हमने यहाँ पे क्या लिखा है। तो रेड से, हाँ ठीक है, तो हमने लिखा है यहाँ पे the latent heat of fusion of a solid is the quantity of heat in joules required to convert 1 kg of solid at its melting point without change in any temperature, without any change in temperature. ये क्या कह रहा है, Latent heat of fusion को हम क्या बोलते हैं, को, आ, वो हीट जो हम क्या करते हैं किसी सॉलिड को मेल्ट करने के लिए देते हैं, ठीक है। वो हीट जो किसी एक के जी सॉलिड, एक के जी हमने यहाँ पे आइस का टुकड़ा लिया था, उसको मेल्ट करने के लिए, उसको लिक्विड में चेंज करने के लिए जितनी हीट की रिक्वायर्ड होगी, जूल में यहाँ पे हमने हीट का यूनिट लिया, ठीक है, जितने हीट की रिक्वायरमेंट होगी उसके मेल्टिंग पॉइंट पे, आइस का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ज़ीरो डिग्री सेल्सियस, उसके मेल्टिंग पॉइंट को इसके सॉलिड से लिक्विड में चेंज करने के लिए जितनी हीट की रिक्वायरमेंट होगी उसको हम बोलेंगे Latent heat of fusion. इस हीट में हमारा क्या हुआ, सॉलिड आइस था, जैसे ही ये मेल्ट करना शुरू हुआ, अभी तो पूरा सॉलिड ही था, उसके बाद जब तक ये लिक्विड में चेंज हुआ है तब तक हमारा जो टेम्परेचर था वो कांस्टेंट था, उसमें कोई चेंज नहीं हुआ, वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे ही था। और यहाँ पे टेम्परेचर हम हीट के फॉर्म में देते जा रहे थे तो वो हीट हमारा छुपा हुआ था एंड टेम्परेचर हमारा इंक्रीज नहीं हो रहा था, इसीलिए वो क्या बोल रहा है, melting point without change in temperature. Ice का मेल्टिंग पॉइंट होता है जीरो डिग्री सेल्सियस, जब हम जीरो डिग्री सेल्सियस पे आते हैं तो आइस मेल्ट होना स्टार्ट होता है, जब तक ये मेल्ट नहीं हो जाता टेम्परेचर हम इसको देते हैं लेकिन ये चेंज नहीं होता है, तो उसी हीट को हम बोलते हैं Latent heat of fusion. इसके fusion के लिए जो हीट की रिक्वायरमेंट होगी विदाउट चेंज इन टेम्परेचर, उसमें टेम्परेचर में कोई चेंज नहीं होगा, उसको हम बोलेंगे latent heat of fusion. I hope आपको समझ में आ गया होगा, अगर नहीं समझ में आया होगा तो आप पीछे करके इसको फिर से देख लीजिएगा। ओके, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। Bye bye.